दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में बात करेंगे विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की। ये प्रश्न जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्न हैं जो 2018, 19 और 20 की परीक्षा में पूछे गए हैं। यहाँ से प्रश्न आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए हुए जरूर देखिएगा। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले छियासी नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। इससे पहले के प्रश्नों को हमने तीन वीडियो के माध्यम से आपको उपलब्ध कराया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। छियासी नंबर प्रश्न है, फलों का विकास होता है परांकुर द्वारा, मूलांकुर द्वारा, अंडाशय द्वारा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर बच्चों इसका है अंडाशय के द्वारा फलों का विकास होता है। इसके अलावा अगर पूछेगा कि बीज का विकास किससे होता है, तो बीज का बीजांड द्वारा होता है। बीज का विकास बीजांड द्वारा और फलों का विकास अंडाशय द्वारा होता है। इसके अलावा परांकुर से प्रारोह तंत्र का विकास होता है और मूलांकुर से जन जड़ तंत्र का विकास होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सारे प्रश्न आपके पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट सवाल नंबर सत्तासी है, H one N one virus से फैलने वाला रोग है। एड्स, स्वाइन फ्लू, मलेरिया, इनमें उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर होगा swine flu. H one N one नामक वायरस से फैलता है। इसके बाद है अट्ठासी नंबर प्रश्न, पत्तियों का हरा रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो इसका आंसर आपको पता होगा, ऑप्शन नंबर दो सही है, क्लोरोफिल के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। इसके बाद है नवासी नंबर प्रश्न, नींबू में पाया जाने वाला विटामिन है। तो नींबू में कौन सा विटामिन पाया जाता है? ऑप्शन नंबर थर्ड सही है, विटामिन सी। विटामिन सी नींबू में पाया जाता है। इसके अलावा विटामिन ए की बात करें तो इससे होने वाला रोग एनीमिया, विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग बेरी बेरी और विटामिन के की कमी से होने वाला रोग रक्त का थक्का जमने में प्रॉब्लम होती है, ध्यान रखिएगा। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। तो ये सारे प्रश्न आपके पूछे जा चुके हैं, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न नब्बे नंबर, निम्नलिखित में से सर्वदाता रक्त समूह है। Option A A group, option दो B, option three A B, option four O. Right answer बच्चों इसमें है ओ ग्रुप जो होता है ये सर्वदाता होता है और ए बी जो ग्रुप होता है ये आपका सर्वग्राही होता है। ये लगभग हर परीक्षा में पूछा गया प्रश्न, हर बार, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको ध्यान रखना है। इक्यानबे नंबर प्रश्न है, मानव हृदय में प्रकोष्ठों की संख्या होती है, यानी कितने भाग होते हैं? ए दो होते हैं, चार होते हैं, छः होते हैं या आठ होते हैं। तो राइट आंसर बच्चों है मानव हृदय में प्रकोष्ठों की संख्या चार होती है। तो सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। होता है जैसे दायां अलिंद, बायां अलिंद और दायां निलय, बायां निलय, इस प्रकार से चार आपके प्रकोष्ठ चार भाग होते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है बानवे नंबर, पेनिसिलिन की खोज की थी। तो पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? Robert Hooke, Robert Brown, Alexander Fleming, उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, इन्होंने पेनिसिलिन की खोज की थी। तिरानवे नंबर प्रश्न है, कोशिका का बिजली घर कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, तारक केंद्र, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर बच्चों है माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर कहा जाता है या पावर हाउस, है ना। चौरानवे नंबर प्रश्न है, सजीव तथा निर्जीव के बीच की कड़ी है जीवाणु, विषाणु, कवक, उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर बच्चों इसमें है सेकंड ऑप्शन, विषाणु जो होता है इसे सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कहा जाता है, क्योंकि यह ऐसी, ऐसा ये वायरस है, वायरस ऐसी चीज़ है अगर जीवित कोशिका के पास पहुंचती है तो जीवित हो जाती है और अगर मृत वस्तुओं, निर्जीव वस्तुओं के पास होती है तो निर्जीव मानी जाती है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से व्यवहार करता है। इसके बाद है पंचानवे नंबर प्रश्न, मानव का जंतु वैज्ञानिक नाम है होमोसेपियंस सेपियंस, जावा मानव, क्रो-मैग्नान और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसमें बच्चों फर्स्ट ऑप्शन है होमोसेपियंस, आपका फर्स्ट ऑप्शन सही है, मानव का जंतु वैज्ञानिक नाम। छियानवे नंबर प्रश्न है, कीटभक्षी पौधे सामान्यतः उन स्थानों पर पाए जाते हैं जहां पर भूमि में कमी होती है। तो राइट आंसर इसमें बच्चों है सेकंड ऑप्शन, नाइट्रोजन की कमी। जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है वहां पर कीटभक्षी पौधे पाए जाते हैं। सामान्यतः दलदली स्थानों पर ये पौधे पाए जाते हैं, जैसे ड्रोसेरा आपका हो जाएगा, वीनस फ्लाई हो जाएगा, ये पौधे आपके कीटभक्षी पौधे होते हैं। सत्तानवे नंबर प्रश्न है, मनुष्य की मुख गुहा में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं? तो इसमें आपका बच्चों राइट आंसर है चार प्रकार के दांत होते हैं मनुष्य की मुख गुहा अर्थात मुंह में। तो मुंह में चार प्रकार के दांत, कृंतक पहला होता है कृंतक, और इसके बाद रदनक होता है, रदनक, और इसके बाद अग्रचर्वणक, और इसके बाद है चवर्णक, ठीक है। चार प्रकार के दांत आपके मुंह में पाए जाते हैं। इसके बाद है अट्ठानवे नंबर प्रश्न, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? पेप्सिन, रेनिन, ट्रिप्सिन या टाइलिन। तो लार में बच्चों टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं NMMS Exam 2019 की परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निन्यानवे नंबर प्रश्न पूछता है कि मछलियों में श्वसन अंग होता है, अर्थात मछलियाँ किस अंग के द्वारा सांस लेती हैं? तो इसमें बच्चों राइट आंसर आपका है थर्ड ऑप्शन गिल्स, जिनको गलफड़े कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा।
गलफड़े या गिल्स के द्वारा मछलियाँ श्वसन करती हैं अर्थात सांस लेती हैं। सौ नंबर प्रश्न है, मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष पाए जाते हैं? यही प्रश्न आपका 2019 की परीक्षा में पूछा गया और वही प्रश्न 2000 सॉरी 2018 में पूछा गया, फिर 19 में पूछा गया यही प्रश्न। तो प्रश्न आपके काफ़ी रिपीटेड होते हैं, तो आप लोग अगर ये प्रश्नों का रिवीजन करेंगे तो आपको काफ़ी प्रश्न मिल जाएंगे। इसके बाद है तो सौ नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका पता होगा, चार कक्ष होते हैं। एक सौ एक नंबर प्रश्न, इनमें से किस पौधे में कायिक जनन पत्तियों द्वारा होता है? ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है, बस उदाहरण जो आपके ऑप्शन होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। तो कायिक जनन किसमें होता है? आम, गुलाब, बबूल या अजूबा। तो राइट आंसर बच्चों है अजूबा में पत्तियों द्वारा कायिक जनन होता है। 102 नंबर प्रश्न है, दलहनी पौधों की जड़ों में पाया जाने वाला सहजीवी जीवाणु होता है। तो इसमें आपका होता है बच्चों राइजोबियम। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही है। दलहनी पौधों में राजो राइजोबियम नामक जीवाणु होता है जो नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलता है, ठीक, जिससे जो मृदा होती है वो उपजाऊ हो जाती है। इसके अलावा क्लोरेला दिया गया है, क्लोरेला इसकी क्लोरे क्लोरेला या शैवाल होता है जिससे क्लोरेलिन नामक दवा बनाई जाती है। इसके बाद है प्रश्न संख्या 103, कूटपाद की सहायता से चलने वाला प्राणी कौन होता है? तो इसमें आपका बच्चों राइट आंसर है अमीबा। अमीबा जो होता है कूटपाद की सहायता से चलता है और अपने भोजन को पकड़ने का कार्य भी कूटपाद द्वारा ही करता है। इसके अलावा केचुआ जो होता है वो द्विलिंगी पौधा होता है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। द्विलिंगी पौधा कौन सा है? तो केचुआ होता है। एक सौ चार नंबर प्रश्न है, हरित लवक रहित पादप समूह है, अर्थात जिसमें हरित लवक अर्थात क्लोरोफिल नहीं होता है, ऐसा कौन सा पौधा है? तो शैवाल, कवक, मांस, फर्न। राइट आंसर इसमें बच्चों है जो कवक होता है, आपने देखा होगा कुकुरमुत्ता वगैरह, तो कुकुरमुत्ता क्या है? ये कवक होता है, लेकिन उसमें हरित लवक नहीं होते हैं, अर्थात वो सफ़ेद कलर का आपको दिखाई देगा। मशरूम आए तो ये क्या है? ये कवक होते हैं, लेकिन ये इसमें हरित लवक नहीं होता। 105 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग समजात नहीं है? मेढक का अग्रपाद, पक्षी का पंख, मनुष्य का हाथ और तितली का पंख। राइट आंसर है बच्चों फोर्थ ऑप्शन तितली का पंख। इसके बाद नेक्स्ट एक सौ छः नंबर प्रश्न है, श्वसन क्रिया में पौधे वातावरण की कौन सी गैस का उपयोग करते हैं? तो जो पौधे होते हैं वो बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग करते हैं, जिसको सी ओ टू गैस, यानी इसका रासायनिक सूत्र है सी ओ टू, तो सी ओ टू का यूज करते हैं। और प्राणी जो होते हैं, जो मनुष्य होते हैं, जानवर होते हैं, वो ऑक्सीजन का यूज करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, श्वसन क्रिया में पौधे जो होते हैं वो सी ओ टू अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करते हैं और जीव जंतु जो होते हैं वो ऑक्सीजन का यूज करते हैं। इसके बाद है NMMS Exam 2020 की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। तो 107 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है?
ऑप्शन ए है केचुआ, दूसरा ऑप्शन मेढक, तीसरा ऑप्शन हाइड्रा और चौथा ऑप्शन है मछली। राइट आंसर इसमें बच्चों है हाइड्रा में मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है। इसके अलावा केचुआ जो होता है ये द्विलिंगी पौधा होता है, हमने आपको बता दिया। मेढक जो है इसमें बाह्य निषेचन होता है। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके यहाँ से बन सकते हैं। एक सौ साठ नंबर प्रश्न है, एक सौ आठ नंबर प्रश्न है, किस ग्रंथि द्वारा इंसुलिन हार्मोन्स का स्रवण होता है? तो इंसुलिन हार्मोन्स का स्रवण बच्चों होता है आपका अग्न्याशय द्वारा। सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। थायराइड का, थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन निकलता है, थायरॉक्सिन हार्मोन। एड्रिनल ग्रंथि से एड्रेनालिन निकलता है और ये पीयूष ग्रंथि तो होती ही है। इसके बाद है 109 नंबर प्रश्न, एक टैडपोल किस प्रक्रम द्वारा वयस्क मेढक में विकसित होता है? तो राइट आंसर बच्चों है कायांतरण। इसमें आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 110 नंबर प्रश्न है, सबसे पहले किस स्तनधारी जंतु की क्लोनिंग की गई थी? क्लोनिंग का मतलब है उसकी हाइब्रिड प्रजाति का, हाइब्रिड प्रजाति को विकसित किया गया था। तो क्लोनिंग किस जीव की की गई थी? ऑप्शन है बकरी, खरगोश, गाय और भेड़। तो राइट आंसर बच्चों है फोर्थ ऑप्शन भेड़। भेड़ की सबसे पहले क्लोनिंग की गई थी। 111 नंबर प्रश्न है, पत्ती का भाग नहीं है। तो पत्ती का कौन सा भाग नहीं है? पर्णफलक, मध्यशिरा, बाह्य दल, पर्णवृंत। राइट आंसर बच्चों है बाह्य दल। ये बाह्य दल जो होता है वो फूल का एक भाग होता है, अर्थात पुष्प का भाग होता है। पुष्प के भागों की बात करेंगे तो जैसे बाह्य दल आपका हो गया और पुष्पवृंत हो गया और दल हो गए, दलपुंज हो गए, इसके अलावा पुंकेसर, स्त्री केसर, ये सारे आपके पुष्प के भाग होते हैं। और पर्णफलक, मध्यशिरा, पर्णवृंत ये आपके पत्ती के भाग हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। 112 नंबर प्रश्न है, डेंगू रोग का वाहक होता है। तो डेंगू रोग का वाहक बच्चों एडीज मच्छर होता है और मलेरिया का जो वाहक होता है मादा एनाफिलीज होता है। ध्यान रखिएगा, मलेरिया अगर बात करेगा तो मादा एनाफिलीज और डेंगू की बात करेगा तो एडीज मच्छर। तो 112 का राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। 113 नंबर प्रश्न है, खरपतवार नाशी कौन सा है? तो खरपतवार नाशी आपका third option two four D होता है। क्या होता है? टू फोर डी। ऑक्सिन ये पादप हार्मोन्स होता है। इसके अलावा है 114 नंबर प्रश्न, गंगा कार्य परियोजना प्रारंभ की गई थी। 114 नंबर प्रश्न है, गंगा कार्य परियोजना प्रारंभ की गई उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ बहत्तर या उन्नीस सौ अट्ठासी। तो 114 नंबर प्रश्न में राइट आंसर आपका बच्चों हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी, अर्थात सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। उन्नीस सौ पचासी में गंगा कार्य परियोजना प्रारंभ की गई थी। 115 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु द्वारा नहीं होता है?
ऑप्शन पोलियो, खसरा, एड्स या क्षय रोग। तो राइट आंसर बच्चों होगा आपका क्षय रोग जो होता है ये आपका वायरस के द्वारा अर्थात विषाणु के द्वारा नहीं होता। इसके बाद है सोलह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है? कोशिका भित्ति पाई जाती है, ये किसमें पाई जाती है? अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना या स्पाइरोगायरा। राइट आंसर बच्चों है इसमें चौथा ऑप्शन स्पाइरोगायरा में कोशिका भित्ति पाई जाती है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? एक सौ सत्रह नंबर प्रश्न है Louis Pasteur, Edward Jenner, Robert Koch, Alexander Fleming. Right answer है चेचक के टीके का जो खोज है वो एडवर्ड जेनर ने की थी, तो सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक सौ अठारह नंबर प्रश्न है प्राकृतिक रेशा है, तो प्राकृतिक रेशा कौन सा है? रेयान, नायलॉन। तो ये आपके तो कृत्रिम रेशे दिए गए हैं। तो इसमें आप देखेंगे तो तीसरा ऑप्शन है कपास, पॉलिस्टर। तो राइट आंसर बच्चों इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन कपास जो होता है प्राकृतिक रेशा है, बाकी रेयान आपका हो गया, नायलॉन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, ये सारे आपके संश्लेषित रेशे हैं या फिर हम कह सकते हैं ये कृत्रिम रेशे होते हैं। तो इस प्रकार से आप इन सवालों के जवाब दे सकते हैं। 2020 तक की परीक्षा में आए हुए सभी प्रश्नों को हमने इस प्रकार से करा दिए हैं। बाकी 2021 और 2022, 2023 इन तीनों प्रश्न पत्र को हमने अलग से पढ़ाया हुआ है, पूरा प्रश्न पत्र का पीडीएफ बना के, तो आप वहां से उसको देख सकते हैं। सारे विज्ञान के प्रश्न आपके हो गए। 2009 से लेकर 2023 तक के विज्ञान के प्रश्नों का हल हमने बता दिया। अभी आपके 2009 से लेकर 2020 तक के फिजिक्स और केमिस्ट्री अर्थात भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान के प्रश्नों की आगे श्रृंखला चलेगी, आगे वीडियो उपलब्ध कराए जाएंगे। तो आप सभी लोग हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े रहें और डेली वीडियो आप लोग ज़रूर देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।